हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रिलायंस इंफ्रा के शेयर पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेज़ी आपको देखने को मिली है, 11% की तेज़ी आपको देखने को मिली है। रीजंस क्या है, क्या आने वाले टाइम में इसमें आपको तेज़ी देखने को मिलेगी या नहीं, और भी काफ़ी ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो हम इस वीडियो में कवर करेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सबसे पहले तो हम अपडेट समझेंगे, फिर हम चार्ट पे बात करेंगे। रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर बोर्ड ने कंपनी के क्यू आई पी के जरिए 3000 करोड़ रुपए तक जुटाने को मंजूरी दे दी है। इसके लिए कंपनी 240 रुपये प्रति शेयर के भाव पर 12.56 करोड़ इक्विटी शेयर या इक्विटी शेयर में कन्वर्टेबल वारंटी के प्रीफरेंशियल आधार पर जारी करेगी। मतलब यहाँ पे भाई कंपनी 3000 करोड़ रुपए जुटाएगी और वो किस वे में जुटाएगी, या तो फिर इक्विटी शेयर या फिर जो कन्वर्टेबल डिबेंचर रहते हैं प्रीफरेंशियल, उसके आधार पर ये जुटाने वाली है। जो प्राइस रहेगा वो 240 रुपये पर शेयर का यहाँ पे रहने वाला है। तो ये थी अपडेट जिसके बेस पे अच्छी खासी आपको स्टॉक में तेजी देखने को मिली है। अब चार्ट पे चलते हैं। तो सबसे पहले हम वीकली चार्ट ओपन कर लेते हैं, तब आप अच्छे से समझ पाओगे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे वीकली चार्ट में हमारा डबल टॉप बन रहा है। डबल टॉप बन के अब हमें ये देखना है कि ये ब्रेकआउट देता है या नहीं। अगर ब्रेकआउट देता है तो क्या कुछ रहेगा। देखो वैसे तो ये वन डे में भी है डबल टॉप, लेकिन वन डे में ज़्यादा छोटा करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि वन डे के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे अगर ब्रेकआउट देता है, देखो आज ब्रेकआउट दिया है, लेकिन ब्रेकआउट के बाद कंफर्मेशन भी बहुत ही ज़रूरी रहती है। मंडे के दिन इसमें अगर पॉजिटिव क्लोजिंग इसने दे दी तो काफ़ी अच्छे टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। देखो ब्रेकआउट के बाद मार्केट कंफर्मेशन लेते हैं, फिर मार्केट रिटेस्ट के लिए आती है और फिर अपसाइड जाती है। ये चीज़ हमेशा आपको ध्यान में रखनी है। और जैसे कि अपडेट होती हैं कि भाई फंड रेज करने की, उसके नाम पे हमेशा स्टॉक में मोस्टली, हमेशा तो नहीं कह सकते, मोस्टली टाइम पॉजिटिव माहौल देखने को मिलता है। यहाँ पे अगर ब्रेकआउट देता है तो जितना हमारा ये एरिया है, जो कि मैं एरो के अकॉर्डिंग आपको समझा रही हूँ, ब्रेकआउट के बाद उतना ही अपसाइड आपको स्टॉक जाता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ पे प्राइस भी यहाँ पे समझ लेते हैं, प्राइस भी यहाँ पे रहने वाला है 453 का, ठीक है। ये आपको ब्रेकआउट के बाद कंफर्मेशन लेनी है, उसके बाद ये टारगेट आपको नज़र आ सकते हैं। अगर यहाँ से ही, क्योंकि डबल टॉप मिला है तो 80 परसेंट चांस रहता है कि वहाँ से गिरावट हमें देखने को मिलती है डबल टॉप के बाद। तो गिरावट अगर देखने को मिली तो जो पहला सपोर्ट रहने वाला है वो रहेगा 284 का, उसके बाद रहेगा 240, सॉरी हाँ 245 का और उसके बाद 155 तक ये स्टॉक आता हुआ नज़र आ सकता है अगर भाई इनको ब्रेक करता है तो। अदरवाइज अगर ब्रेक आउट देता है तो टारगेट मैंने आपको बता ही दिए हैं भाई, कंफर्मेशन लेनी है, फिर मार्केट रिटेस्ट के लिए आ सकती है। अगर रिटेस्ट के टाइम पे ही ब्रेकडाउन कर दिया तो समझ लेना ये एक फेक ब्रेकआउट है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। यहाँ से भाई फिर market higher high higher low बनाती हुई हमारे टारगेट तक जाती हुई नज़र आ सकती है। अब ये नहीं है कि भाई हफ्ते में दस दिन में, आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कितने वीक्स यहाँ पे लगे हैं इस टारगेट को हिट करने में, तो उतने ही वीक या उससे ज़्यादा भी या उससे थोड़े बहुत कम भी लग सकते हैं, ये टारगेट हिट होता हुआ नज़र आ सकता है। बाकी आपका क्या कहना है स्टॉक के बारे में comment करके ज़रूर बताना, और आपने कितने प्राइस पे कितनी क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रखी है ये भी आप comment करके बता सकते हो। इस वीडियो का motive only for education purpose है, इन्वेस्टमेंट से पहले खुद के एनालाइज जरूर करें।